हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं? बढ़िया होंगे, मस्त होंगे, मज़े में होंगे। शुरुआत करते हैं यूनिट सेवन अध्याय ग्यारह, विकिरण एवं प्रकाश की द्वैती प्रकृति। <clears throat> बहुत महत्वपूर्ण है ये भी, हालांकि इसमें से दो मार्क्स के क्वेश्चन आ रहे हैं, एक और दो मार्क्स के। तो सबसे पहला क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे अपन, और सबसे पहला प्रश्न है आपका, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। इसमें सबसे पहला प्रश्न कौन सा है रिक्त स्थानों में? प्रकाश विद्युत प्रकाश में प्रकाश ऊर्जा का स्थानांतरण होता है। देखो, तो प्रकाश विद्युत प्रभाव में हम लोग बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि हम प्लेट पर कौन सी प्रकाश ऊर्जा को डालते हैं और वो काई में कन्वर्ट हो जाती है बच्चों, तो वो विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है। तो प्रकाश विद्युत प्रभाव में प्रकाश ऊर्जा का स्थानांतरण विद्युत ऊर्जा में होता है। नेक्स्ट प्रश्न, विकिरण की प्रकृति होती है, तो विकिरण की द्वैती प्रकृति होती है बच्चों, ठीक है। अगला है, द्रव्य तरंगों का प्रदर्शन का प्रयोग किया गया, किसने किया था? तो डेविसन और जर्मर ने, ठीक। अगला है, प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या सर्वप्रथम किसने की? तो प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या सर्वप्रथम आइंस्टाइन ने की थी, तो आइंस्टाइन ने की थी। नेक्स्ट, फोटोन का विराम द्रव्यमान, तो फोटोन का विराम द्रव्यमान शून्य होता है। अगला, सही विकल्प का चयन कीजिए। सबसे पहला है, एक प्रकाश स्रोत से प्रकाश निम्न रूप से निकलता है, तो किस रूप से निकलता है? इलेक्ट्रॉन रूप में निकलता है, परमाणु के रूप में निकलता है, ड्यूट्रॉन के रूप में निकलता है। देखो, तो प्रकाश क्या होता है कि प्रकाश जो होता है वो ऊर्जा की एक पुंज है, पैकेट है, बंडल है, तो ऊर्जा के रूप में आती है। इसका मतलब यह है कि वो उसमें क्या होते हैं? फोटोन होते हैं। तो प्रकाश स्रोत प्रकाश फोटोन रूप से फोटोन रूप में निकलता है। अगला है, एक फोटोन की ऊर्जा निम्न रूप में दी जा सकती है, H nu, H nu lambda, H by lambda या एच सी। तो E is equal to H nu होता है, ठीक है। तो ऑप्शन ए वाला करेक्ट हो गया आपका, E is equal to H nu, ठीक। नेक्स्ट है, इलेक्ट्रॉन से संबंधित पदार्थ तरंग संपूर्ण आकाश में एकल तरंगदैर्घ्य के रूप में विस्तृत होती है, संपूर्ण आकाश में विभिन्न तरंगदैर्घ्य के रूप में विस्तृत होती है, आकाश में एक निश्चित क्षेत्र में एकल तरंगदैर्घ्य के रूप में विस्तृत होती है। तो आकाश में एक निश्चित क्षेत्र के विभिन्न तरंगदैर्घ्य के रूप में विस्तृत होती है। तो बच्चों इसमें ये डी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट, एक वाक्य में उत्तर लिखिए, एक वाक्य में उत्तर दीजिए। अब पहला वाला क्या है, धातु की सतह को इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित करने के, देखो जैसे कोई धातु सतह है और इससे जो इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए जो ऊर्जा दी जाती है तो उस ऊर्जा को क्या कहा जाता है, तो उस ऊर्जा को बच्चों karyafalan ऊर्जा कहते हैं। ठीक है, अगला है एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जूल में व्यक्त किया, तो एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर होता है one point six ten raise to minus nineteen joule, one point six ten raise to minus nineteen joule. Next है, किसी फोटोन से संबद्ध डी ब्रोगली तरंगदैर्ध्य बताइए। तो डी ब्रोगली तरंगदैर्ध्य, ठीक है, ये थी आपकी लेमड़ा बराबर H by M V. M V क्या है यहाँ पर, संवेग है। ठीक है, तो अब इसको चाहे तो आप ऐसा भी लिख सकते हैं कि lambda is equals to H by P, ठीक है, ये भी आप लिख सकते हैं। अगला हो गया आपका, अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आइंस्टाइन का प्रकाश विद्युत समीकरण one by two M V square, ठीक है, H nu minus H nu naught. ठीक, अगला, आपतित प्रकाश की तीव्रता बढ़ाने पर प्रकाश विद्युत धारा पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो बच्चों तीव्रता जो होती है वो इसकी क्या होती है, आपतित प्रकाश की अनुक्रमानुपाती होती है। इसका मतलब एक चीज बढ़ेगी तो दूसरी चीज भी बढ़ेगी, तो आपतित प्रकाश की तीव्रता बढ़ने पर प्रकाश विद्युत धारा बढ़ेगी। तो याद रखना ये तीव्रता जो होती है, तीव्रता धारा के क्या होती है, अनुक्रमानुपाती होती है। अगला, आपतित प्रकाश की आवृत्ति बढ़ने पर प्रकाश विद्युत धारा पर क्या प्रभाव पड़ता है? बहुत बड़ी बात बता रहा हूं कि जो आवृत्ति है वो विद्युत धारा पर निर्भर नहीं करती, इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो आपतित प्रकाश की आवृत्ति बढ़ने पर प्रकाश विद्युत धारा पर प्रभाव नहीं पड़ता है। अगला, आपतित प्रकाश की आवृत्ति बढ़ने पर उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो आपतित प्रकाश की आवृत्ति बढ़ने पर उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों की गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है। तो आवृत्ति जो होती है वो गतिज ऊर्जा के क्या होती है, आवृत्ति एक प्रकार ऊर्जा की क्या होती है, अनुक्रमानुपाती होती है गतिज ऊर्जा के। तो आवृत्ति बढ़ेगी तो गतिज ऊर्जा भी बढ़ेगी, ठीक है, तो आवृत्ति बढ़ने पर गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है। अगला है, फोटोन किसे कहते हैं? तो फोटोन देखो ऊर्जा के पैकेट्स और बंडल होते हैं, या फिर फोटोन ऊर्जा और संवेग के ऐसा भी लिख सकते हैं, फोटोन ऊर्जा और संवेग ऐसा भी लिख सकते हैं कि छोटे छोटे बंडल होते हैं। अगला, प्रकाश विद्युत सेल, जो प्रकाश को विद्युत सेल वह युक्ति है जिसमें प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण करती है। जैसे अपन डायोड को सेल डाल पर प्रकाश डालते हैं उसमें क्या बन जाती है, विद्युत ऊर्जा प्राप्त होती है। अगला प्रश्न है आपका, प्लांक नियतांक का मात्रक और विमेय सूत्र लिखिए। तो देखो प्लांक नियतांक, E is equals to होता है बच्चों एच न्यू। आपको किसका निकालना है यहाँ पर, एच का, तो ई बाई क्या होगा आपका न्यू। न्यू देखो एच क्या है आपका जूल, आवृत्ति आपकी क्या होती है, आवृत्ति होती है आपकी सेकेंड इनवर्स, ठीक है, तो जूल सेकंड, ठीक है, क्या होगा आपका, तो जूल सेकेंड इसका मात्रक होगा। तो एस आई इसका मात्रक क्या हो गया, जूल सेकंड। विमेय सूत्र निकालते हैं, देखो जूल के लिए आप क्या लिख दोगे, M L square T minus two, यानी कि एनर्जी का, और सेकेंड के लिए टाइम का टी, तो क्या आएगा M L square T inverse one. तो ये विमेय सूत्र और ये इसका मात्रक, ठीक है। नेक्स्ट, karyafalan दहलीय आवृत्ति को स्पष्ट कीजिए। तो किसी देखो धातु के अंदर से इलेक्ट्रॉन मुक्त, देखो कि ये जैसे karyafalan अपन बात हो गई थी कि ये धातु की सतह को इलेक्ट्रॉन को बाहर लाने में जो ऊर्जा लगती है उसे क्या कहते हैं, karyafalan ऊर्जा कहते हैं। इसे फाई से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक, प्राय इलेक्ट्रॉन वोल्ट में इसे नापते हैं। अब दहलीय आवृत्ति, तो वह न्यूनतम आवृत्ति जिसमें ये इलेक्ट्रॉन क्या होने लग जाते हैं, बाहर आ जाते हैं, ठीक है। तो क्या होगा, दहलीय आवृत्ति किसी धातु पर आपतित प्रकाश या विकिरण की वह न्यूनतम आवृत्ति जो धातु के किस, के किसी इलेक्ट्रॉन पर गिरता है तो इलेक्ट्रॉन धातु की सतह से मुक्त हो जाता है, यानी बाहर आ जाता है, ठीक। अगला, इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन क्या है तथा कितने प्रकार का होता है। देखो तो धातु की सतह पर आपने जैसे जो karyafalan ऊर्जा दी और यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकलने लग गए, और ये जो इलेक्ट्रॉन बाहर आ रहे हैं धातु की सतह से, तो धातु की सतह से इलेक्ट्रॉन का बाहर आना क्या होता है, इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन होता है। ये देखो इनके विभिन्न प्रकार हैं। किसी धातु के पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन बाहर निकलने की घटना को इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन कहते हैं। इसके विभिन्न प्रकार हैं, तापायनिक उत्सर्जन, प्रकाश विद्युत उत्सर्जन, क्षेत्र उत्सर्जन, द्वितीयक उत्सर्जन। तापायनिक उत्सर्जन किसे बोलते हैं, जैसे आप किसी धातु को क्या देंगे, हीट देंगे यानी उष्मा देंगे, तो उससे इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने लग जाएंगे, तो इस घटना को आप क्या कहते हैं, तापायनिक उत्सर्जन। प्रकाश विद्युत प्रभाव उत्सर्जन मतलब आप किसी उस पर क्या डालेंगे, प्रकाश किरणें डालेंगे और इलेक्ट्रिक धातु की सतह पर क्या डाली आपने, प्रकाश किरणें और इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित, तो इस घटना को प्रकाश विद्युत उत्सर्जन। क्षेत्र उत्सर्जन, भाई धातु उसके चारों तरफ क्या लगा दें आप, स्ट्रॉन्ग मतलब प्रबल विद्युत क्षेत्र लगा दें, ठीक है, और इससे इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित हो जाए तो उसे क्षेत्र उत्सर्जन कहते हैं। द्वितीयक उत्सर्जन, या फिर उस पर आप इत, उस सतह पर आप कंटिन्यूअसली क्या करें, इलेक्ट्रॉनों को क्या करने लग जाएं, इलेक्ट्रॉनों को कोलाइड कराएं। जैसे ही आप इलेक्ट्रॉनों को तेजी से उसके ऊपर डालते हैं तो उससे इलेक्ट्रॉन क्या होने लग जाते हैं, उत्सर्जित होने लग जाते हैं, तो इसे द्वितीयक उत्सर्जन कहते हैं, ठीक। अगला प्रश्न, प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या कीजिए। तो देखो, जब अपन ऐसे समझ ले कि यहाँ पर ये कोई आपका धातु की प्लेट है, ठीक है, और यहाँ आपका मान लो कि ये, ठीक है। अब जैसे ही आपने इस प्लेट पर यहाँ पर आपने इलेक्ट्रॉन, जैसे ही आपने क्या करेंगे, प्रकाश डालेंगे और यहाँ से इलेक्ट्रॉन क्या होने लग जाएंगे, उत्सर्जित होने लग जाएंगे, और यहाँ पर आपको क्या प्राप्त हो जाएगा, धारा सर परिपथ पूर्ण हो जाएगा। यानी कि जब किसी सतह पर आप क्या डालेंगे, ठीक है, जब प्रकाश जब किसी धातु के पृष्ठ पर कम तरंगदैर्घ्य के दृश्य प्रकाश आपतित होता है, धातु के पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने लगते हैं। इस घटना को प्रकाश प्रकाश विद्युत प्रभाव कहते हैं। ठीक है, इस घटना को प्रकाश विद्युत प्रभाव कहते हैं। प्रकाश डालने से धातु के पृष्ठ से उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन प्रकाश इलेक्ट्रॉन कहते हैं तथा परिपथ में बहने वाली धारा को प्रकाश विद्युत धारा कहते हैं। प्रकाश विद्युत प्रभाव प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है। ये इसकी व्याख्या हो गई। अगला प्रश्न, विकिरण की द्वैती प्रकृति को स्पष्ट कीजिए। देखो, व्यतिकरण, विवर्तन, ध्रुवण जैसी घटनाएं क्या करता है, ये प्रदर्शित करती है। ठीक, विकिरण की प्रकृति तरंग है, लेकिन कुछ घटनाएं जैसे प्रकाश विद्युत प्रभाव, कॉम्पटन प्रभाव की व्याख्या केवल विकिरण की कण प्रकृति के आधार पर की जा सकती है। अगला, तापायनिक उत्सर्जन से क्या अभिप्राय है? तापायनिक उत्सर्जन में प्रयुक्त धातु कौन कौन से गुण होने चाहिए? तो देखो, मैंने पहले ही तापायनिक उत्सर्जन पर अपनी चर्चा हो गई। किसी धातु को गर्म करते हैं तो उससे इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने लगते हैं, तो गर्म करने से निकलते हैं, इसीलिए इन्हें तापायन कहते हैं तथा इस घटना को तापायनिक उत्सर्जन। अब शर्त क्या है, गुण क्या है? तो देखो, उसका ताप गुणांक जो है वो क्या होना चाहिए, अधिक होना चाहिए। धातु का गल सॉरी धातु का गलनांक क्या होना चाहिए, अधिक होना चाहिए। अगर धातु का गलनांक अधिक होगा तो अधिक गलनांक अधिक होने के कारण क्या होता है कि आप जैसे उसके karyafalan तक पहुंचेंगे तब तक वो क्या हो गई, पिघलेगी नहीं। अन्यथा अगर कार्यफल गलनांक कम हुआ तो karyafalan ऊर्जा देने पर वो क्या हो जाएगी, पिघल जाएगी धातु। और धातु का karyafalan कम होना चाहिए ना, ये थोड़ा सा सुधार लेना, karyafalan कम होना चाहिए। जितना कम karyafalan होगा, ठीक है, मतलब कम एनर्जी लगेगी इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा एनर्जी लगेगी तो वो गलनांक तक पहुंच जाएगा, गल जाएगा। तो धातु का karyafalan क्या होना चाहिए, कम से कम होना चाहिए। अगला प्रश्न है, डी ब्रोगली सिद्धांत दैनिक जीवन में दृष्टिगोचर क्यों नहीं होता है? अतः देखो, दैनिक जीवन में प्रयुक्त वस्तुओं का द्रव्यमान बहुत अधिक होने के कारण उससे संबद्ध तरंग की तरंगदैर्घ्य इतनी छोटी होती, कितनी होती है, यानी दस की घात माइनस तीस मीटर के आसपास। ये दस की घात माइनस तीस मीटर इतनी कम होती है तो तरंग प्रभाव दृष्टिगोचर नहीं होता है। तो दैनिक जीवन में जो प्रयुक्त वस्तुएं हैं उनका द्रव्यमान बहुत अधिक होने के कारण उनसे जो संबद्ध तरंग होती है उसकी तरंगदैर्घ्य बहुत छोटी होने के कारण जो हमें दिखाई नहीं देती है। अगला, फोटोसेल का नामांकित चित्र बनाइए। चलो ये हो गया चित्र। कार्यविधि समझाइए। देखो कार्यविधि बहुत आसान है। यहाँ से आपने क्या किया, यहाँ से आपने क्या किया, ये देखो ये इंसिडेंट लाइट जो दिख रही है ना, ये लिए आपने इस पर लाइट डाली। जैसे ही आप इस पर लाइट डालते हैं, ठीक है, तो ये यहाँ से धातु के इससे क्या निकलेंगे, इलेक्ट्रॉन निकलेंगे। और ये इलेक्ट्रॉन किधर जाएंगे बच्चों, एनोड की तरफ जाएंगे। और ये देखो परिपथ आपका पूर्ण हो जाएगा। तो देखो इसमें क्या लिखेंगे आप, आप इसमें लिखेंगे कि जब कैथोड पर प्रकाश डाला जाता है तो इससे इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने लगते हैं। यहाँ आपने कैथोड पर क्या किया, प्रकाश डाला, ये कैथोड पर प्रकाश डाला और इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने लग जाते हैं। और किधर जा रहे हैं इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होकर, एनोड की तरफ जाते हैं और एनोड की ओर आकर्षित कर लिए जाते हैं। फलतः परिपथ में धारा बहने लगती है, धारा में विक्षेप आ जाता है। आपतित प्रकाश की तीव्रता बढ़ाने पर कैथोड में उत्सर्जित फोटो इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ जाती है। जैसे जब तीव्रता बढ़ाएंगे फोटो इलेक्ट्रॉन बढ़ गए और इलेक्ट्रॉन जब एनोड पे पहुंचने वाले इलेक्ट्रॉन भी बढ़ जाते हैं, जिससे धारा बढ़ जाती है। निर्वातित प्रकाश विद्युत सेल में प्रकाश विद्युत धारा आपतित प्रकाश की तीव्रता के ठीक अनुक्रमानुपाती होती है। अक्रिय गैसों में प्रकाश विद्युत सेल में गैस के आयनीकरण के कारण धारा कुछ बढ़ जाती है, अतः धारा ठीक आपतित प्रकाश की तीव्रता के अनुक्रमानुपाती होती है, बल्कि कुछ अधिक होता है ना, आज बिल्कुल अनुक्रमानुपाती नहीं होती, उससे कुछ ज़्यादा होती है। तो बच्चों आपको समझ में आया होगा सब, ठीक है। बहुत छोटा चैप्टर था क्योंकि इसमें से टू टू मार्क्स के क्वेश्चन है, तो ज़्यादा कुछ था नहीं इसमें, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। देखो बच्चों, हिंदी माध्यम में अब आपके पास केवल इसके बाद एक चैप्टर और बचा है जो चैप्टर फोर्टीन है, जो कि मैं एक दो दिन में आपको उसका भी वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। तो आप अच्छे से तैयारी कराएं करें अपने एग्ज़ाम के लिए, board exam के लिए। और मेरा ये अनुमान है कि ज़्यादातर क्वेश्चन question bank से ही आएंगे। आप अगर देखना चाहें तो आप अपने प्री board exam का पेपर भी देखें। प्री board exam का जो पेपर हुआ था, ठीक है, उस पेपर को भी अगर आप बहुत अच्छी तरह से करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, ठीक है। प्री बोर्ड एग्ज़ाम में आपको बता देता हूँ, प्री बोर्ड अपने जो गवर्नमेंट स्कूलों में जो पेपर होता है उसकी उसकी प्री बोर्ड के पेपर की मैं बात कर रहा हूँ। गवर्नमेंट स्कूलों में जो पेपर होता है वो पेपर बोर्ड से आता है, तो आप प्री बोर्ड का पेपर ज़रूर करें, ठीक है। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। Thank you very much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।